हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने Rig Vedic Period और Later Vedic Period की पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन को कंपेयर किया। हमने देखा था कि किस तरह पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन Rig Vedic Period से Later Vedic Period में चेंज हो गई। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सोशल लाइफ की, यानी हम लोग देखेंगे कि Rig Vedic Period में जो सोशल लाइफ थी वो किस तरह से Later Vedic Period में चेंज हो गई थी। तो Rig Vedic Period को पढ़ते हुए हमने देखा था कि ऋग्वैदिक सोसाइटी एक पैट्रियार्कल सोसाइटी थी। पैट्रियार्कल सोसाइटीज़ वो सोसाइटीज़ होती हैं जिन्हें मैन कंट्रोल करते हैं। Later Vedic Period में भी सोसाइटीज़ पैट्रियार्कल ही थी। इनफैक्ट कहा जा सकता है कि Later Vedic Period में फैमिलीज़ में पैट्रियार्की और ज़्यादा स्ट्रांग हो चुकी थी। और इस बात के एविडेंसेस मिलते हैं ऐतरेय ब्राह्मणा से, जिसमें डॉटर्स को सोर्स ऑफ मिजरी माना गया है। और ऐतरेय ब्राह्मणा में ये भी कहा गया है कि अच्छी विमेन वो है जो पलटकर जवाब नहीं देती हैं। इन सब बातों से पता चलता है कि Later Vedic Period में विमेन के पास प्रिविलेजेस काफ़ी कम थी। हालांकि जो रॉयल हाउस होल्ड्स थे उनमें रहने वाली महिलाओं के पास फिर भी काफ़ी ज़्यादा अधिकार हुआ करते थे। इसके अलावा Rig Vedic Period में हमने ये भी देखा था कि Rig Vedic Period के लोगों में आमतौर पर मोनोगैमी प्रैक्टिस हुआ करती थी, यानी एक आदमी एक ही औरत से शादी किया करता था। हालांकि रॉयल फैमिलीज़ में जो प्रिंस या किंग्स होते थे वो एक से ज़्यादा औरतों से भी शादी कर लिया करते थे, जिसे पॉलीगैमी कहा जाता है। बट ये सिर्फ रॉयल और नोबल फैमिलीज़ में ही पॉसिबल था। Later Vedic Period की बात करें तो ये प्रैक्टिस Later Vedic Period में भी कंटिन्यूड रही। चलिए देखते हैं कि और क्या-क्या हुआ करता था Rig Vedic Period में। तो हमने देखा था कि Rig Vedic Period में चाइल्ड मैरिज नहीं हुआ करती थी। चाइल्ड मैरिज का कोई भी एग्जाम्पल Rig Vedic Period में देखने को नहीं मिलता है। बट Later Vedic Period में चाइल्ड मैरिजेज अलाउड हो गई थी, और ना सिर्फ अलाउड हो गई थी बल्कि एक कॉमन प्रैक्टिस बन गई थी। इसके अलावा Rig Vedic Period में हमने देखा था कि अगर किसी आदमी की मृत्यु हो जाए तो उसकी वाइफ को जला देने की जो प्रथा है, जिसे सती प्रथा कहा जाता है, वो Rig Vedic Period के दौरान नहीं हुआ करती थी। बट Later Vedic Period के दौरान सती प्रथा की प्रैक्टिस के कई सारे एविडेंसेस देखने को मिलते हैं। और एक बात तो माननी होगी कि ऋग्वैदिक सोसाइटी चाहे पैट्रियार्कल सोसाइटीज़ ही क्यों ना हो, स्टिल Rig Vedic Period के दौरान कुछ मामलों में विमेन और मेन को इक्वल अधिकार थे। फॉर एग्जाम्पल, दोनों मेजर सेरेमनीज में पार्टिसिपेट कर सकते थे, पॉपुलर असेंबलीज जैसे कि सभा और समितिज को अटेंड कर सकते थे, और दोनों के पास ये अधिकार था कि वो Vedas को पढ़ें और अपने आप को स्पिरिचुअली और इंटेलेक्चुअली डेवलप करें। और इसके कई सारे एग्जाम्पल्स हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि विमेन पोइट्स अपाला, विश्वरा, घोष और लोपामुद्रा के एग्जाम्पल्स हमें ऋग्वेद में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अपाला और विश्वरा ने यज्ञ भी किए, इसके भी एविडेंसेस हमें ऋग्वेद में देखने को मिलते हैं। इसका मतलब कि इवन दो ऋग्वैदिक सोसाइटी एक पैट्रियार्कल सोसाइटी थी, बट इसके बावजूद विमेन की पोजीशन Rig Vedic Period के दौरान काफ़ी अच्छी थी।
तो चलिए देखते हैं कि Later Vedic Period के दौरान विमेन की स्थिति में क्या-क्या बदलाव हुए। तो सबसे पहला चेंज तो यही हुआ कि अब विमेन को पॉपुलर असेंबलीज जैसे कि सभा और समितिज़ को अटेंड करना अलाउड नहीं हुआ करता था। हालांकि वो अभी भी स्पिरिचुअल और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट के लिए Vedas को पढ़ सकती थी, और ये इस बात से एविडेंट भी है कि गार्गी नामक एक विमेन सेंट ने याज्ञवल्क्य नामक एक ऋषि को शास्त्रार्थ में पराजित किया था। बट फिर भी एक बात तो तय है कि विमेन का जो स्टेटस था वो Later Vedic Period में डिक्लाइन हो रहा था। विमेन को मेन से इंफीरियर और सबॉर्डिनेट ही समझा जा रहा था। इसके अलावा हम लोगों ने Rig Vedic Period को पढ़ते हुए ये भी देखा था कि आर्यंस जो हैं वो देखने में इंडियन नेटिव्स से काफ़ी डिफरेंट थे, और आर्यंस इस बात से अवेयर थे कि वो फेयर हैं, उनके फेशियल फीचर्स पॉइंटेड हैं, जबकि नेटिव्स जो हैं वो डार्क स्किन्ड हैं। इसीलिए ऋग्वेद में जो टर्म यूज़ की गई है वो है वर्ण। बेसिकली वर्ण का मतलब होता है कलर। नेटिव्स को दासाज या दस्यूज के नाम से जाना जाता था और उन्हें आर्यंस ने Rig Vedic Period के दौरान हरा दिया था और उन्हें शूद्र कहा। शूद्र बेसिकली एक सब्जुगेटेड ट्राइब ही थी और उसी के नाम पर उन्हें शूद्र कहा जाता था। और यहाँ पर जो आर्यंस थे उनमें कुछ ट्राइबल चीफ्स थे जिन्हें राजन कहा जाता था, कुछ पुरोहित थे, कुछ सेनानी थे यानी कमांडर इन चीफ थे, और बाकी के कॉमन पीपल। इन सब को इनके काम के आधार पर डिवाइड किया गया था। जैसे कि राजन और सेनानी को क्षत्रिय कैटेगरी में रखा गया, जो कॉमन पीपल थे क्योंकि वो ट्रेड किया करते थे इसीलिए उन्हें वैश्य कहा गया, और जो पुरोहित थे उन्हें ब्राह्मण कहा जाता था। ऋग्वेद में कहा गया कि जो ब्राह्मण हैं वो ब्रह्मा के माउथ से निकले हैं, आर्म से निकले हैं क्षत्रिय, लेग से निकले हैं वैश्य और फीट से निकले हैं शूद्र। इस तरह का एक फोर फोल्ड सोशल डिवीज़न हमें Rig Vedic Period में देखने को मिलता है। बट ये फोर फोल्ड डिवीज़न रिजिड नहीं था। अगर कोई इंसान वैश्य है और उसका बेटा क्षत्रिय बनना चाहता है तो वो बन सकता है। बट आगे चल के Later Vedic Period में ये फोर फोल्ड डिवीज़न पूरी तरह से इस्टेब्लिश हो गया। अब वैश्य का बेटा क्षत्रिय नहीं बन सकता था, क्षत्रिय का बेटा ब्राह्मण नहीं बन सकता था, यानी क्षत्रिय का बेटा क्षत्रिय बनेगा, ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण बनेगा, वैश्य का बेटा वैश्य बनेगा, और इस तरह का एक four fold social division later Vedic period में पूरी तरह से इस्टेब्लिश हो गया था। तो हमने इस वीडियो में देखा कि सोशल लाइफ किस तरह से Rig Vedic Period से Later Vedic Period में चेंज हो गई थी। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे के पॉइंट्स को कवर करेंगे। Ancient History की सभी वीडियोस की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप Bookstawa App को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इंडिया की हिस्ट्री और इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you for watching this video.